नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। मुख्यमंत्री बालिका प्रोत्साहन योजना के लिए इंटर पास छात्रा इस दिन तक करे आवेदन। बिहार के चाय को अब पिएगा पूरा देश। तीन साल बाद इस दिन से शुरू होगी बिहार से haj yatra. सीएम नीतीश का आज से दो दिवसीय राजगीर दौरा हुआ शुरू। WTC फाइनल में ऑस्ट्रेलिया के लिए बड़ा खतरा है ये पांच भारतीय खिलाड़ी। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। मुख्यमंत्री बालिका प्रोत्साहन योजना के लिए इंटर पास छात्रा इस दिन तक करे आवेदन। अगर आप भी उन छात्राओं में आती हैं जिन्होंने अपना इंटर बिहार बोर्ड से वर्ष 2019 से 21 के बीच में किया है तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि अगर आप मुख्यमंत्री बालिका प्रोत्साहन योजना के तहत सरकार की ओर से दिए जाने वाली राशि से किसी कारणवश वंचित रह गई हैं तो आपके पास इस योजना के लिए आवेदन करने का आखिरी मौका है। बता दें कि इस बारे में बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के द्वारा दिशा निर्देश जारी करते हुए कहा गया है कि ऐसे छात्रा 15 जून तक ई कल्याण पोर्टल पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। हालांकि वे छात्राएं जिनकी शादी हो चुकी है वह इसका लाभ नहीं ले सकती। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस योजना में आवेदन करने के इच्छुक छात्राओं के पास कुछ जरूरी दस्तावेज होने जरूरी हैं, जिनमें आधार कार्ड, बैंक खाता जो आधार से लिंक हो, बारहवीं कक्षा का marksheet, email ID, mobile number आदि। बिहार की चाय को अब पिएगा पूरा देश। कृषि मंत्री सरजीत के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि बहुत जल्द ही बिहार के चाय को पूरा देश पीने वाला है। दरअसल चाय की खेती पर हुई समीक्षा बैठक में चौथे कृषि रोड मैप के तहत बिहार में चाय के उत्पादन को बढ़ावा देने पर विचार विमर्श किया गया। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि वर्तमान में बिहार में कई स्थान ऐसे हैं जहां चाय की खेती की जा रही है, जिनमें किशनगंज, अररिया, पूर्णिया, सुपौल और कटिहार शामिल है। मंत्री ने कहा कि इन क्षेत्रों के किसानों के पास जाकर वह खुद उनसे मिलेंगे और बताएंगे, जिसके बाद उन्हें जो भी जरूरत होगी वह उन्हें हमारे द्वारा उपलब्ध करवाया जाएगा। बिहार के चाय की ब्रांडिंग विभाग के द्वारा खुद की जाएगी। बिहार के अस्पतालों में बढ़े लू के मरीज। बिहार में एक बार फिर से गर्मी का प्रकोप बढ़ने लगा है। ऐसे में मौसम विभाग के द्वारा लू को लेकर अलर्ट जारी किया गया है। ऐसे में गर्मी के कारण अस्पतालों में मरीजों की संख्या भी बढ़ गई है। बता दें कि पीएमसीएच व आईजीआईएमएस प्रबंधन के मुताबिक मेडिसिन विभाग की ओपीडी में रोजाना 40 से 50 मरीज लू के लक्षण के साथ आ रहे हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि डॉक्टरों के अनुसार मरीजों को उल्टी, लूज मोशन, पेट में दर्द की शिकायतें अधिक है। वहीं बढ़ती गर्मी को देखते हुए डॉक्टरों को भी लू को लेकर अलर्ट कर दिया गया है। बता दें कि लू को खुद से बचाने के लिए धूप में निकले तो चेहरे को ढक ले, ठंडा शॉवर ले, लगातार पानी पिए, अधिक मसालेदार भोज्य पदार्थ न खाएं, शरीर को गीली चादर से ठंडा रखें, धूप से आकर तुरंत पानी न पिएं और डॉक्टरों के बिना सलाह के कोई दवा न लें। एसडीएम के ठिकानों पर हुई छापेमारी के बाद यह जानकारी आई सामने। बीते दिन आय से अधिक संपत्ति के मामले को लेकर स्पेशल विजिलेंस इकाई की टीम के द्वारा भभुआ के एसडीएम सत्येंद्र प्रसाद के तीन ठिकानों पर छापेमारी की गई है। बता दें कि एसडीएम का यह तीन ठिकाना बिहार की राजधानी पटना, मोहनिया और बेतिया में है। वहीं अब छापेमारी के बाद जो जानकारी निकलकर सामने आई है उसके अनुसार उनके आवास से एक करोड़ के मकान के साथ 25 लाख रुपए बैंक और एलआईसी में 25 लाख रुपए के निवेश का बाद पता चला है। इसके अलावा उनके ठिकाने से 15 लाख रुपए मूल्य के सोने चांदी के जेवरात और कई इलेक्ट्रॉनिक गैजेट भी मिले हैं। इसके साथ ही उनके ठिकाने से करीब तीन लाख रुपए की एक पिस्टल भी बरामद की गई है। उनकी पत्नी के नाम से भी कई बैंक में खाते खुले होने की जानकारी सामने आई है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि एसडीएम सत्येंद्र प्रसाद पर यह आरोप है कि वह अपने पद का दुरुपयोग करते हुए आय से अधिक लगभग चौरासी लाख की संपत्ति अर्जित कर चुके हैं। बिहार में बनेगा एक और iskon temple. बहुत जल्द ही बिहार के अन्य जिले में बिहार का दूसरा iskon temple खुलने वाला है। बता दें कि वर्तमान में बिहार की राजधानी पटना में iskon temple है, जिसका उद्घाटन एक साल पहले किया गया था। वहीं अब बिहार का दूसरा iskon temple बिहार के बक्सर में बनने वाला है। इसके लिए इस दिशा में पहल भी शुरू कर दी गई है। बता दें कि बक्सर में iskon temple के निर्माण को लेकर पटना बिहार के प्रेसिडेंट प्रभु श्री कृष्ण कृपा दास बक्सर पहुंचे, जहां उनका भव्य स्वागत किया गया। मालूम हो कि इस दौरान उन्होंने निबंधन से पहले इस्कॉन आश्रम स्थल का निरीक्षण किया। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आगामी 16 जून को चरित्रवन स्थित एप्टेक सह स्मृति कॉलेज परिसर में पटना इस्कॉन प्रेसिडेंट सह जोनल सेक्रेटरी कृष्णा कृपा दास की अध्यक्षता में इस्कॉन केंद्र बक्सर पर किए जाने वाले कार्यक्रम के विषय में संक्षिप्त चर्चा की गई। खुले में जैविक कचरा फेंकने वाले चिकित्सा संस्थानों को मिलेगा शोकॉज। राज्य के वैसे चिकित्सा संस्थान जो खुले में जैविक कचरा फेंकते हैं, उन पर नकेल कसने के लिए प्रदूषण नियंत्रण परिषद की ओर से एक सूची तैयार की गई है, जिसमें कुल 4323 चिकित्सा संस्थान ऐसे हैं जो खुले में जैविक कचरा फेंकते हैं। इन पर नकेल कसने के लिए प्रदूषण नियंत्रण परिषद के द्वारा इन्हें कारण बताओ नोटिस भेजा गया है। वहीं अगर इस कारण बताओ नोटिस का संस्थानों के द्वारा संतोषजनक जवाब नहीं दिया जाता है तो उन पर कड़ी कार्रवाई की जाएगी। इसके साथ ही इन संस्थानों को सील भी किया जा सकता है। बता दें कि इस बारे में Bihar state pollution control board के चेयरमैन डॉक्टर डी के शुक्ल के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार नियम का पालन न करने वाले चिकित्सा संस्थानों को जिला वाइज लिस्ट तैयार है और उन्हें शो कॉज किया गया है। अथराइजेशन नहीं लेने वाले संस्थानों को बंद करने के लिए आदेश जारी किया जाएगा। तीन साल बाद इस दिन से शुरू होगी बिहार से haj yatra. सात जून से बिहार के गया इंटरनेशनल एयरपोर्ट से हज यात्री उड़ान भरने वाले हैं। बता दें कि इसके लिए एयरपोर्ट पर सभी तैयारियां पूरी कर ली गई हैं। वहीं बीते दिन इन सभी तैयारियों का अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री जमा खान, मुख्य सचिव आमिर सुबहानी के द्वारा निरीक्षण भी किया गया। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बिहार से तीन साल बाद haj yatra की उड़ान सात जून को भरी जाने वाली है, क्योंकि 2019 के बाद कोरोना महामारी के कारण haj yatra की उड़ान एयरपोर्ट से बंद हो गई थी। मालूम हो कि गया इंटरनेशनल एयरपोर्ट से लगभग तीन हजार चार सौ छप्पन आजमीन हज के लिए रवाना होने वाले हैं। बता दें कि सात जून से गया इंटरनेशनल एयरपोर्ट से शुरू होने वाली haj yatra बाईस जून तक जारी रहेगी। सीएम नीतीश का आज से दो दिवसीय राजगीर दौरा हुआ शुरू। आज यानी कि दो जून से बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का दो दिवसीय राजगीर दौरा का शुरुआत हो चुका है। बता दें कि उनका यह दौरा मलमास मेला को लेकर शुरू हुआ है। बता दें कि आज मुख्यमंत्री नीतीश कुमार राजगीर पहुंचेंगे और वहां रात्रि विश्राम करेंगे और फिर कल यानी कि तीन जून को सुबह मलमास मेला स्थल का निरीक्षण करेंगे। इस दौरान सीएम नीतीश राजगीर कुंड का दौरा भी करेंगे और उसे बेहतर कैसे बनाया जाए उस पर रणनीति भी तैयार करेंगे। इसके बाद वे कल ही बिहार की राजधानी पटना लौट आएंगे और फिर यहाँ बाढ़ सुखाड़ को लेकर एक उच्च स्तरीय बैठक करेंगे। इस दौरान बाढ़ सुरक्षात्मक और निरोधक का कार्य कहां तक पहुंचा है उसकी रिपोर्ट लेंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस वर्ष राजगीर में लगने वाले मलमास मेले में 50 लाख से अधिक लोगों के आने की संभावना है। हर्ष फायरिंग में घायल भोजपुरी गायिका ने राज्य सरकार से लगाई गुहार। भोजपुरी गायिका निशा उपाध्याय को बीते मंगलवार की रात को एक कार्यक्रम में गोली लग गई। बता दें कि यह कार्यक्रम बिहार के सारण के जनता बाजार थाने में सिंदुआर गांव में उपनयन संस्कार को लेकर थी, जहां गाने की प्रस्तुति देने के लिए वह पहुंची थी। लेकिन इस दौरान हर्ष फायरिंग में उनके पैर पर एक गोली लग गई और वो बेहोश होकर गिर गई, जिसके बाद आनन फानन में उन्हें उनके सहयोगी के द्वारा बिहार की राजधानी पटना के मैक्स अस्पताल में भर्ती कराया गया और फिलहाल उनकी स्थिति में सुधार है। वहीं अब गायिका निशा उपाध्याय के द्वारा बिहार सरकार के सामने गुहार लगाते हुए कहा गया है कि शादी या अन्य कार्यक्रमों में होने वाली हर्ष फायरिंग की घटनाओं पर लगाम लगाएं, क्योंकि हर्ष फायरिंग फैशन बन गया है। उन्होंने कहा कि हर्ष फायरिंग में न जाने कितने कलाकारों और अन्य लोगों को गोली लगी है, जिससे कि उनकी मौत भी हो गई है। अगर गोली मेरे पैर में नहीं लगती तो मेरी भी मौत हो जाती। सरकारी विद्यालयों में हो रहे समर कैंप में चरणबद्ध तरीके से कार्य कर रहे स्वयंसेवक। एक जून से बिहार के सरकारी विद्यालयों में शुरू हुए समर कैंप में स्वयंसेवकों के द्वारा चरणबद्ध तरीके से कार्य किया जा रहा है। बता दें कि समर कैंप का आयोजन 30 जून तक चलने वाला है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि समर कैंप का आयोजन निर्धारित दिवस में प्रतिदिन एक से दो घंटे तक किया जा रहा है। वहीं इसमें कई अन्य संस्थानों के द्वारा भी सहयोग दिया जा रहा, जिसमें विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग, बिहार कौशल विकास मिशन, जीविका, राष्ट्रीय कैडेट कोर, नेहरू युवा केंद्र, बिहार मैथमेटिकल सोसाइटी और पिरामल फाउंडेशन शामिल है। मालूम हो कि विभाग के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार इस समर कैंप का मुख्य उद्देश्य बच्चों के बुनियादी कौशल को बेहतर बनाने और उनके आत्मविश्वास को बढ़ाना, सर्वपक्षीय विकास को बढ़ावा देना, बच्चों की छुपी प्रतिभा को निखारना और आगे की कक्षा के लिए बच्चों के मार्ग को प्रशस्त करना है। सीएम नीतीश ने पर्यटन विभाग की समीक्षा बैठक में दिए कई निर्देश। बीते दिन बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा एक अनेक मार्ग स्थित संकल्प में पर्यटन विभाग की समीक्षा बैठक की गई। इस दौरान पर्यटन विभाग के सचिव अभय कुमार सिंह के द्वारा गया जी धाम धर्मशाला, विष्णुपद मंदिर गया, सीतामढ़ी के पुनौरा धाम मंदिर के सरिया स्तूप के विकास को लेकर बनाए गए विस्तृत प्रोजेक्ट रिपोर्ट के संबंध में सीएम नीतीश को जानकारी देते हुए बताया गया कि गया जी धर्मशाला को छह फ्लोर की बिल्डिंग बनाने की योजना प्रस्तावित है, जहाँ एक हजार लोगों को सभी सुविधाओं के साथ रहने की व्यवस्था होगी। इसके साथ ही विष्णुपद मंदिर तक के पहुंचने के रास्ते को और सुगम बनाया जाएगा। इसके अलावा सीतामढ़ी के पुनौरा धाम मंदिर क्षेत्र को बेहतरीन तरीके से विकसित किया जाएगा। वहीं इस दौरान सीएम नीतीश के द्वारा कहा गया कि हमारे द्वारा इको टूरिज्म को बढ़ाने का काम शुरू किया जा रहा है और इसके लिए पर्यटन विभाग के द्वारा जो योजना बनाई गई है वह बेहतर है।
भारत में बैन हुए लाखों व्हाट्सएप अकाउंट। बीते दिन गुरुवार को मेटा स्वामित्व वाले ऐप व्हाट्सएप ने IT नियम 2021 के अनुपालन में अप्रैल महीने में भारत में चौहत्तर लाख से अधिक व्हाट्सएप अकाउंट को बैन कर दिए। बता दें कि इस बात की जानकारी व्हाट्सएप के द्वारा जारी किए गए उसके मंथली रिपोर्ट से निकलकर सामने आई है। बता दें कि रिपोर्ट के अनुसार एक अप्रैल से तीस अप्रैल के बीच चौहत्तर लाख बावन हजार पाँच सौ व्हाट्सएप अकाउंट पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस ऐप को पूरे देश भर में पचास करोड़ लोगों के द्वारा यूज किया जाता है। ऐसे में अप्रैल महीने में इससे जुड़े कुल चार हजार तीन सौ सतहत्तर शिकायतें मिली हैं, जिनमें से दो सौ चौंतीस पर कार्रवाई की गई। WTC फाइनल में ऑस्ट्रेलिया के लिए बड़ा खतरा है ये पांच भारतीय खिलाड़ी। सात से ग्यारह जून तक चलने वाले भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच WTC फाइनल में अब कुछ दिन बाकी रह गए हैं। ऐसे में भारत के पांच खिलाड़ी ऐसे हैं जो WTC फाइनल में ऑस्ट्रेलिया के लिए बड़ा खतरा साबित हो सकते हैं। बता दें कि वर्तमान में इन पांचों खिलाड़ी का फॉर्म काफी अच्छा चल रहा है, जिसको देखते हुए ऐसी आशंका जताई जा रही है कि ये पांच खिलाड़ी WTC फाइनल में रोहित शर्मा की अगुवाई वाली टीम इंडिया को फाइनल में जिताने में महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि हम जिन पांच खिलाड़ियों की बात कर रहे हैं उनमें विराट कोहली, चेतेश्वर पुजारा, शुभमन गिल, मोहम्मद शमी और रविंद्र जडेजा है। मालूम हो कि विराट कोहली ने आईपीएल 2023 में बैक टू बैक सेंचुरी जड़ी, तो वहीं चेतेश्वर पुजारा ने इंग्लैंड में खेले गए काउंटी क्रिकेट में चेतेश्वर पुजारा के बल्ले से रन निकले हैं और उन्होंने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ पांच शतक भी जड़े हैं। शुभमन गिल ने बॉर्डर गावस्कर में टेस्ट शतक और आईपीएल में तीन शतक जड़ा था। इसके अलावा मोहम्मद शमी ने आईपीएल 2023 में 28 विकेट अपने नाम किए। वहीं रविंद्र जडेजा ने चौसठ टेस्ट मैचों में दो सौ चौसठ विकेट हासिल किए और दो हज़ार छह सौ अंठावन रन भी बनाए हैं। जानिए आज बिहार में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। बिहार में आज यानी शुक्रवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो चार रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ आठ दशमलव शून्य पांच रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव सात सात रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव आठ दो रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव पांच शून्य रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ सात दशमलव नौ आठ रुपए और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव सात एक रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपए और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि बिहार में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव छह शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव दो तीन रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। जाने इस महीने कितने दिन बंद रहेंगे बैंक। अगर आप भी इस महीने में बैंक से जुड़ा कुछ काम करने वाले हैं तो यह खबर आपके लिए मददगार साबित हो सकती है। बता दें कि आरबीआई यानी कि भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार इस महीने यानी कि जून महीने में बैंक कुल बारह दिन बंद रहने वाले हैं। ऐसे में अगर आप कुछ जरूरी काम या दो हजार रुपए के नोट को बदलवाने को लेकर बैंक जाने वाले हैं तो बैंक हॉलीडे की लिस्ट जरूर देख ले, नहीं तो आपको बैंक से खाली हाथ लौटना होगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आरबीआई के अनुसार इस महीने बैंक कुल बारह दिन बंद रहने वाले हैं, जिनमें दूसरे व चौथे शनिवार और रविवार का साप्ताहिक अवकाश शामिल है। बता दें कि इस दौरान बैंक पूरी तरह से बंद रहेगा, यानी कि इस समय नोटों को भी नहीं बदला जाएगा। मालूम हो कि लिस्ट के मुताबिक बैंकों में जिस दिन छुट्टी रहने वाली है उनमें चार, दस, ग्यारह, पंद्रह, अठारह, बीस, चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, अट्ठाईस, उनतीस और तीस जून को रविवार और दूसरे व चौथे शनिवार के चलते बैंक बंद रहेंगे। वहीं इस महीने बिहार में कुल सात दिन बैंक बंद रहने वाले हैं, जिसकी तारीख चार, दस, ग्यारह, अठारह, चौबीस, पच्चीस और उनतीस जून है। बीते दिन हमारे पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है आदित्य कुमार, पी के पासवान, कुश कुमार यादव, मुट्टू रंगीला, अनवर करीम खान, प्रमोद राम, कुमारी संजना, राजकिशोर महतो, रविशंकर, मोहम्मद शकीर हुसैन, रवि कुमार राम, देवंती कुमारी, बाबूलाल मरांडी, रंजीत मिश्रा। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आप खुद को लू से बचाने के लिए क्या कदम उठा रहे हैं? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देखें चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देखें तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।